दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे मंडे के लिए निफ्टी और Bank Nifty में क्या लेवल होने वाले हैं, इंपॉर्टेंट लेवल होने वाले हैं, कहाँ पे हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, कहाँ पे एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट, सारी की सारी बातें डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। वीडियो के एक एक पॉइंट को समझना आपको बहुत ज़रूरी है। अपने चार्ट में एक एक लेवल को मार्क करके रख लीजिए ताकि आप एक अच्छी खासी प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सके, अच्छा खासा प्रॉफिट कर सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, ट्रेडिंग व्यू का एप्लीकेशन है। यहाँ पे Bank Nifty ने क्लोजिंग दिया है 42,218 पे। फ्राइडे के दिन बहुत ही अच्छा हमने यहाँ पे मूवमेंट कैप्चर किया है। ये जो डाउन साइड रैली चल रही थी हमने कंटिन्यू किया, यहाँ पे यहाँ तक का प्रॉफिट अचीव किया है हमने। टेलीग्राम मेंबर के साथ टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। Bank Nifty में भी अच्छा प्रॉफिट निकाला है, निफ्टी में भी अच्छा प्रॉफिट निकाला है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं चार्ट में हमने यहाँ पर एंट्री लिया था, यहाँ पर एंट्री लेने के बाद हमने यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया है। ऐसे एनालिसिस लाइव मार्केट में पाना चाहते हैं, डेली अपडेट पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। लाइव मार्केट में अपडेट और एनालिसिस मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे सिखाती रहती हूँ और हमारे टेलीग्राम मेंबर डेली प्रॉफिट भी लेके जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं Bank Nifty में क्या लेवल निकल के आ रहे हैं मंडे के लिए। समझ लीजिए Bank Nifty फ्लैट ओपनिंग होकर या थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होकर ओपन हो जाती है, तो जैसे ही इस लेवल के पास आएगी यहाँ से एक रिवर्सल बना सकती है, या फिर अगर इसे ब्रेक कर जाती है इस तरह से प्राइस एक्शन बना के, तो हम पुट साइड बैठेंगे। 30 से 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के पुट साइड बैठेंगे हम। और हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट होने वाला है यहाँ पे Bank Nifty में वो है दोस्तों 41,650 का लेवल है फर्स्ट सपोर्ट हमारे पास। दूसरा जो सपोर्ट है 41,350 का लेवल है। तीसरा जो सपोर्ट है हमारे पास 41,100 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको देखने को मिल जाएंगे Bank Nifty में अगर bank Nifty पुट साइड आने की कोशिश करती है तो। समझ लीजिए bank Nifty फ्लैट ओपनिंग हो गया या थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग होकर ओपन हो जाती है, तो जैसे ही Bank Nifty इस लेवल को ब्रेक करेगी दोस्तों 42,218 के लेवल को यहाँ पे ब्रेक करके अपसाइड निकलने की कोशिश करेगी प्राइस एक्शन वगैरह बना के, तो हम कॉल साइड बैठेंगे 30 से 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला हमारा जो टारगेट होने वाला है ये लेवल होने वाला है 42,600 का। दूसरा टारगेट है हमारे पास 43,300 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty दिखा सकती है अगर अपसाइड निकलने की कोशिश करती है। ऊपर जो रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहे हैं वो है दोस्तों यहाँ पे 42,000, यहाँ पे 42,200 का लेवल मुझे नज़र आ रहा है। मैं आपको मार्क करके दिखा देती हूँ यहाँ पे 42,200 के लेवल तक को। और यहाँ पे तीसरा जो रेजिस्टेंस है मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है वो है 43,600 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty दिखा सकती है एज ए रेजिस्टेंस, आप इसे यूज़ कर सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट मार्केट से निकाल सकते हैं। समझ लीजिए bank Nifty gap up opening हो जाती है इस लेवल के आसपास, यहाँ पे कोई बेरिश कैंडल बनाती है 15 मिनट की, तो जैसे ही बेरिश कैंडल दूसरी या तीसरी कैंडल उसे ब्रेक करेगी बेरिश कैंडल को, तो हम यहाँ पे पुट साइड बैठेंगे, 30 से 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला जो लेवल है आज का जो क्लोजिंग दिया है Bank Nifty ने, वो हमारा पहला सपोर्ट होने वाला है। दूसरा सपोर्ट है 42,000 का इंपॉर्टेंट राउंड फिगर लेवल है, वो हमारे लिए दूसरा सपोर्ट होगा। तीसरा जो सपोर्ट है यहाँ पे 41,650 का लेवल है। चौथा सपोर्ट हमें नजर आ रहा है 41,350 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty में देखने को मिल जाएंगे। समझ लीजिए यहाँ पे गैप अप ओपनिंग होगी, यहाँ पे कोई बेरिश बुलिश कैंडल बनाते हैं 15 मिनट की, तो 15 मिनट की कैंडल क्लोज होते ही हम सी साइड बैठेंगे, 30 से 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला रेजिस्टेंस है हमारे पास यहाँ पे 43,200 का लेवल, दूसरा रेजिस्टेंस है 43,600 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty में देखने को मिल जाएंगे अप साइड के लिए। समझ लीजिए bank Nifty gap down opening हो जाती है तो हमें किस तरह का ट्रेड लेना है। यहाँ पे समझ लीजिए बड़ा गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, इस लेवल के नीचे ओपनिंग हो जाती है, इस तरह से बेरिश कैंडल बनाती है तो दूसरी तीसरी कैंडल पे हम एंट्री ले सकते हैं और यहाँ पे हमें पहला टारगेट अचीव कर सकते हैं 41,650 का लेवल, दूसरा टारगेट है 41,350 का लेवल, तीसरा टारगेट है 41,100 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आप अचीव कर सकते हैं Bank Nifty में। समझ लीजिए Bank Nifty इस लेवल को भी ब्रेक कर जाती है इस तरह से प्राइस एक्शन बना के और डाउन साइड आने की कोशिश करती है तो हम यहाँ पे लॉट साइड बढ़ा सकते हैं और 1:2 का टारगेट नीचे अचीव कर सकते हैं। अगर आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल करना आता है तो आप बड़े टारगेट के लिए भी जा सकते हो Bank Nifty में। समझ लीजिए Bank Nifty यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हो गई इस लेवल के आसपास, यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनाते हैं 15 मिनट की, तो 15 मिनट की कैंडल क्लोज होते ही दूसरी तीसरी कैंडल पे हम सी साइड बैठेंगे, 30 से 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला टारगेट है आज का जो क्लोजिंग दिया है Bank Nifty ने, दूसरा टारगेट है हमारे पास 43,600 का लेवल, तीसरा टारगेट है 43,200 का लेवल और ऊपर जो मैंने रेजिस्टेंस बताए हुए हैं आपको वही रेजिस्टेंस होने वाले हैं Bank Nifty में, जो है 43,600 का लेवल अपसाइड के लिए जो रेजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है। चलिए देख लेते हैं निफ्टी में क्या लेवल निकल के आ रहे हैं दोस्तों। वीडियो के बीच में मैं एक टिप बताने वाली हूँ, जो टिप की मदद से आप मंडे को अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हो मार्केट से। तो टिप को आपको ध्यान से सुनना है, तभी आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट मार्केट से लॉजिकली निकाल पाओगे। चलिए देख लेते हैं निफ्टी में लेवल क्या निकल के आ रहे हैं। निफ्टी में भी अगर फ्लैट ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होकर ओपन हो जाते हैं तो इस लेवल का ब्रेक होने का वेट कीजिएगा 17,800 के लेवल का। जैसे ही 17,800 को ब्रेक करके प्राइस एक्शन बना के निफ्टी नीचे जाएगी तो हम पुट साइड बैठ सकते हैं 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के निफ्टी में। और हमारे लिए जो सपोर्ट निकल के आ रहा है निफ्टी में वो है दोस्तों, पहला सपोर्ट है यहाँ पे निफ्टी में 17,728 का, दूसरा जो सपोर्ट है यहाँ पे 17,654 का है। अगर इसे भी ब्रेक कर जाती है इस तरह से प्राइस एक्शन बना के नीचे आने की कोशिश करती है तो हम स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं, या फिर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना नहीं आता तो 1:2 का टारगेट लेके आप अचीव कर सकते हैं 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के।
समझ लीजिए निफ्टी यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होके थोड़ा सा गैप ओपनिंग होके ओपन हो जाती है। जैसे ये लेवल ब्रेक होगा 17,900 का लेवल हम सी साइड बढ़ सकते हैं। अप साइड के लिए 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के पहला जो टारगेट है 17,950 का लेवल होने वाला है। दूसरा टारगेट हमारे पास 18,000 का एक मजबूत लेवल है जो रेजिस्टेंस बनके निकल के आ रहा है मंडे के लिए। तीसरा जो हमारे पास टारगेट निकल के आ रहा है निफ्टी में वो है 18,127 का लेवल है। और चौथा जो टारगेट है हमारे पास निफ्टी में वो दोस्तों निकल के आ रहा है, एक सेकेंड, 18,240 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty में देखने को निफ्टी में देखने को मिल जाएंगे मंडे के दिन के लिए। समझ लीजिए निफ्टी गैप अप ओपनिंग हो जाती है इस लेवल के आसपास, यहाँ पे कोई बेरिश कैंडल बनाती है 15 मिनट की इस तरह से, तो 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, हम बी साइड बैठेंगे 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला जो टारगेट है आज का क्लोजिंग होने वाला है निफ्टी का। दूसरा जो टारगेट है 17,800 का मजबूत सपोर्ट। तीसरा टारगेट है 17,728 का। चौथा टारगेट है हमारे पास 17,654 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको निफ्टी दिखा सकती है। समझ लीजिए निफ्टी गैप अप ओपनिंग हो गई, यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनाती है 15 मिनट की इस तरह से, तो 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, हम सी साइड बैठेंगे 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। पहला लेवल 18,000 का, 18,030 का लेवल है। दूसरा लेवल है हमारे पास 18,127 का लेवल। तीसरा लेवल है हमारे पास ऊपर की तरफ वो है 18,240 का लेवल। यहाँ तक के लेवल आपको Bank Nifty दिखा सकती है। चलिए अब टिप देख लेते हैं, टिप क्या निकल के आ रही है कल के लिए निफ्टी Bank Nifty दोनों में ही। फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं Bank Nifty जो है अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खड़ी है। ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया हुआ है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है Bank Nifty का। अगर Bank Nifty यहाँ से रिवर्सल लेती है तो अच्छा खासा हमें अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल जाएगा। अगर रिवर्सल नहीं लेती, इसे ब्रेक कर जाती है तो प्राइस एक्शन के हिसाब से हम यहाँ पे ट्रेड लेने वाले हैं मंडे के दिन, और अच्छा खासा डाउन साइड के लिए हम प्रॉफिट बुक करने वाले हैं। डाउन साइड के लिए जो मैंने आपको लेवल बताया वही लेवल होने वाले हैं। हो सकता है Bank Nifty यहाँ से रिवर्सल ले ले मंडे के दिन, तो जिस तरह से Bank Nifty बिहेव करती है उस तरह से हम ट्रेड लेंगे। यहाँ पे अगर सपोर्ट के पास आके कोई बुलिश कैंडल बन जाती है इस तरह से, यहाँ पे समझ लीजिए गैप ओपनिंग होके सपोर्ट के पास आके यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बन जाती है इस तरह से 15 मिनट की, तो हम सी साइड बैठेंगे। जैसे ही बुलिश कैंडल का हाई ब्रेक होगा हम सी साइड बैठ सकते हैं। स्टॉप लॉस 20 से 30 पॉइंट का लगा के अप साइड के लिए हम बड़े टारगेट अचीव कर सकते हैं। और अगर इसे ब्रेक कर जाती है इस तरह से प्राइस एक्शन बना के, तो हम डाउन साइड के लिए पुट साइड के लिए बैठ सकते हैं और डाउन साइड बड़ा टारगेट अचीव कर सकते हैं। Bank Nifty में आपको प्राइस एक्शन पे एंट्री लेना होता है। चलिए निफ्टी में देख लेते हैं क्या निकल के आ रहा है निफ्टी में। निफ्टी भी अपने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खड़ी है दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं 17,800 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है निफ्टी के पास। यहाँ से एक बार रिवर्सल आ चुका है दोस्तों निफ्टी में, तो फिर से हो सकता है यहाँ से रिवर्सल आ जाए, हमें यहाँ तक के टारगेट देखने को मिल जाएंगे निफ्टी में। अगर रिवर्सल आता है निफ्टी में तो यहाँ तक के टारगेट हमें देखने को मिल जाएंगे, और अगर रिवर्सल नहीं आता तो इस तरह से प्राइस एक्शन बना के निफ्टी फिर से डाउन साइड आने की कोशिश करेगी, तो हम डाउन साइड का भी प्रॉफिट अचीव कर सकते हैं। लॉजिक के साथ आपको वर्क करना है। अगर लाइव मार्केट में अपडेट पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों लाइव मार्केट में हर अपडेट मैं देती रहती हूँ, जैसे ही मुझे अपडेट मिलती है मैं आपको लाइव मार्केट में देती रहती हूँ। लॉजिकली और अपने एक परफेक्ट स्ट्रैटेजी के साथ आप वर्क करोगे तो अच्छी खासी प्रॉफिट आप मार्केट से निकाल सकते हो डेली बेसिस पे। स्ट्रैटेजीज की वीडियोस पाना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हो, सारी की सारी स्ट्रैटेजी की वीडियो आपको मिल जाएगी, या फिर मेरे आई बटन में भी आपको वो सारी वीडियोस मिल जाएगी स्ट्रैटेजी की जो मैंने बनाई हुई है आपके लिए, और वो बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही अच्छे से वर्क करती है लाइव मार्केट में। आप उसे बैक टेस्टिंग करके यूज़ कर सकते हो, पहले पेपर ट्रेडिंग करके यूज़ कर सकते हो, फिर रियल मनी से आप ट्रेड कर सकते हो अगर वो आपके लिए हेल्पफुल होती है तो। चलिए देख लेते हैं निफ्टी में। समझ लीजिए निफ्टी गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, यहाँ पे कहीं पे गैप डाउन ओपनिंग होके यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनाती है 15 मिनट की, तो 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है। हम सी साइड बैठेंगे, 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के पहला टारगेट है 17,800, दूसरा टारगेट आज का जो क्लोजिंग दिया है निफ्टी ने, तीसरा टारगेट हमारे पास 17,950 का लेवल निकल के आ रहा है, चौथा जो टारगेट है 18,000 का जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो हमारे लिए चौथा रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा निफ्टी में। समझ लीजिए निफ्टी गैप डाउन ओपनिंग हो के यहाँ पे कोई बेरिश कैंडल बनाती है इस तरह से, या यहाँ पे कोई बेरिश कैंडल बनाती है, तो जैसे ही बेरिश कैंडल को दूसरी तीसरी कैंडल ब्रेक करेगी हम पी साइड बैठेंगे, 20 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के पहला टारगेट है 17,728 का लेवल, दूसरा टारगेट है 17,654 का लेवल, और अगर इसे भी ब्रेक कर जाती है प्राइस एक्शन बना के नीचे जाने की कोशिश करती है, हम लॉट साइज यहाँ पे बढ़ा सकते हैं प्राइस एक्शन पे और यहाँ पे बड़ा टारगेट अचीव कर सकते हैं। अगर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना आता है तो, नहीं आता तो आप 1:2 का टारगेट लेके एग्जिट हो सकते हैं। तो ये थे दोस्तों निफ्टी Bank Nifty के मंडे के लिए लेवल। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस आपको मिलते रहे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इस वीडियो को देख के मंडे के दिन अच्छा खासा प्रॉफिट कर सके। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। स्ट्रैटेजी की सारी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी या मेरे चैनल पे जाके आपको प्लेलिस्ट में सारी की सारी वीडियो मिल जाएगी। Thank you so much दोस्तों।